खुश रहने का सबसे आसान तही का क्या है? अगर आपके मन में भी ये सवाल उठता है, तो आज इस वीडियो में आप खुश रहने के पांस तही को के वारे में जानेंगे. तनाव हर बीमारी की जड़ है और खुशी हर बीमारी का इलाज. अगर आप खुश रहते हैं, तो बीमारी आपके पास भी नहीं भटकेंगे. लेकिन आज के समय में लोग खुश नहीं रहते, जिसका असर सेहत पर पड़ता है. और जिसकी बज़ा से डिप्रेशन, ब्लेट परशर, डाइबेटीज जैसे बीमारी आ हो रहे हैं. गूगल पर लोग ये सवाल सबसे ज़्यादा पूशते हैं, कि खुश कैसे रह सकते हैं? How to stay happy? यहां हम आपको बताने वाले हैं कुश तरीके जिनें अपना कर आप खुश रह सकते हैं और बीमारीों से खुद को बचा सकते हैं. खुश रहने के लिए सबसे पहले आप 7-8 घंटे की नीन लेना सुरू करें. नीन में कमी होने पर चुड़-चुड़ापन होने लगता है, जिसके कारण मन खुश नहीं रहता. नेगटिब चीजों के बारे में सोचना बंद करें. अपने आपको ये समझाएं कि जो हो चुका है वे बीता हुआ कल था और अब आपको अपने आने वाले कल के बारे में सोचना है. बीते हुए कल को सोचकर अपना ना समय बरवाद करें ना अपने मन को दुखी करें. क्योंकि जो हो चुका है उसे बदला नहीं जा सकता जो लोग आपसे दूसरों की बुराई करते हैं या चुगली करते हैं उनसे दूरी बना ले ऐसे लोग आपको कभी भी खुश नहीं रहने देंगे अपने दिन्चरिया में योग को सामिल करें अपने मन को खुश और शान्त करने के लिए आप मेडिटेशन करना सुरू करें सुबह के समय घास पर नंगे पैर कम से कम 15 मिनट के लिए तहलें इससे हैपी हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं जब भी आप परिशान हो और अच्छा महसूस ना कर रहे हो तो आप अपनी पसंद के गाने सुनें या फिर कोई म्यूजिंग इंस्ट्रुमेंट प्ले करें खुश रहने के लिए अपने खान पान में बदलाव करें और फल तथा सबजियां डाइट में जरूर सामिल करें दोस्तों ये तो मैंने आपको कुछ उपाय बताया है लेकिन वास्ताव में खुश रहने के कोई उपाय नहीं है क्योंकि जब तक आप अपने मन से खुद को खुश नहीं रखना चाहते हैं दुनिया की कोई चीज आपको खुश नहीं कर सकती इसलिए आपके पास जो भी है जितना भी है जैसा भी है उसमें खुश रहें और अपने आसपास के लोगों को भी खुश रखें अब मैं आपको खुश कैसे रहते हैं उससे रिलेटर एक कहानी सुनाने जा रही हूँ एक यूवक ने एक संत से पूँछा गुरुदेव हमेशा खुश रहने का कोई उपाए हो तो बताएं संत बोले बिल्कुल है आज तुमको वहराज बताता हूँ संत उस यूवक को अपने साथ सेर पर ले चले अच्छी अच्छी बाते करते रहें यूवक बड़ा प्रशन्न था एक स्थान पर ठहर कर संत ने उस यूवक को एक बड़ा पत्थर दे कर कहा इसे उठाओ और साथ चलो पत्थर को उठा कर वह यूवक संत के साथ साथ चलने लगा कुछ समय तक तो आराम से चला लेकिन थोड़ी देर में हाथ में दर्ध होने लगा पर दर्ध सहन करता चुपचाप चलता रहा संत पहले की तरह मदरुप देश देते चल रहे थे लेकिन यूवक का धैर जवाब देने लगा संत ने कहा यही है खुश रहने का राज मेरे प्रवचन तुम्हें तभी आनंदित करते रहें जब तक तुम बोज से मुक्त थे परन्तु पत्थर के बोज से उस आनंद को छेन लिया जैसे पत्थर को ज़्यादा समय तक उठाए रखने से दर्ध बढ़ता जा रहा था उसी तरह हम दुखों या किसी की कही कड़वी बात के बोज को जितनी देर तक उठाए रखेंगे उतना ही दुख और कस्थ होगा साथ ही खुशी जीवन से बहुत दूर चली जाएगी इस कहानी से हमें यह प्रेणना मिलती है कि अगर खुश रहना चाहते हो तो दुख रूपी पत्थर को जल्दी से जल्दी नीचे रखना सीख लो और हो सके तो उसे जीवन में उठाओ ही नहीं